अभी हाली में भारत सरकार ने बजट पेस किया है भारत के आम आदमी को उमीद थी कि भारत सरकार इंकम टेक्स में कुछ और छूट देगी लेकिन भारत सरकार ने इंकम टेक्स में कोई भी नई छूट नहीं दी है और सरकार ने ये काया है कि कोरोना काल में हमने कोई नया टेक्स नहीं बढ़ाया है क्या ये छूट कम नहीं है इसलिए लोगों को उमीद थी कि सरकार साथ इंकम टेक्स में छूट बढ़ाएगी लेकिन सरकार ने छूट नहीं बढ़ा लेकिन क्या आपको बता है दुनिया के कुछ ऐसे देश हैं जहां पर कोई भी income tax नहीं लगता है यह जानना आपके लिए जरूरी है कि दुनिया के ऐसे कौन से देश हैं जहां पर income tax नहीं लगता है देखिया दुनिया में ऐसा देश भी है जहां नहीं देना होता है कोई टेक्स ओमान अधिकतर मैं आपको बता दू कि जो अरब कंट्रीज है ना वहाँ पर कोई टेक्स नहीं देना होता है अधिकतर क्यों नहीं देना होता है कि वहाँ पर तेल और गेस परचूर मात्रम होते हैं तो वहाँ की सरकार इनकों निर्याद करके पैसा कमाती है और विकास कारियों में लगाती है ओमान यहां की सरकार निर्याद से पैसा कमाकर विकास कारियों में लगाती है दूसरा तेस है मोनाको या पर भी कोई भी टेक्स नहीं लगाती है यहां की गवर्मेंट आम आदमी के उपर थार्ड है बर्मुडा इसमें भी कोई भी टेक्स नहीं लगता है आम आदमी पर फौर्ट है कैमेन, फिप्थ है बहरीन, बहरीन भी ऐसा है जहां पर भी कोई किसी तरीकर टेक्स नहीं लगा जाता है, यहां के भी सरकार तेल वर गेस निर्याद करके इसका विकास कारियों में पेसा लगाते हैं, मुख्य जो इंकम का जरिया है साओधी अरब में तेल और गेस यह और वर वर्ल्ड में निर्याद करते हैं, वहां से पर पेसा कमाते हैं और उपने विकास कारियों में लगाते हैं, तो यह कुछ seven countries हैं विसमें ऐसी, जहां पर आम आदमी के उपर कोई भी टेक्स नहीं लगाय जाजाता हैं